Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 Hindi की वर्कशीट नंबर 47 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 47 को। आज की हमारी वर्कशीट काफ़ी आसान रहने वाली है। इस वर्कशीट में हम जारी रखने वाले हैं बच्चे काम पर जा रहे हैं इस कविता को। इस कविता में अब तक हम पढ़ चुके हैं कि कैसे बच्चे हैं वो सुबह सुबह काम पर निकल लेते हैं, कैसे उन बच्चों के लिए भविष्य से ज़्यादा महत्वपूर्ण है पेट को भरना, क्योंकि पेट का सवाल है। उनकी मजबूरी है इसलिए उनको मजदूरी करनी पड़ रही है, उनकी मजबूरी है इसलिए वो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उनकी मजबूरी है इसलिए वो खेल नहीं पा रहे हैं, बल्कि काम पर जा रहे हैं। यहाँ पर कवि इस कविता में समाज में व्याप्त जो बाल श्रम है उसके ऊपर प्रकाश डालते हैं और बताते हैं कि ये बड़े दुख की बात है कि जिन बच्चों को स्कूल में होना चाहिए था, जिन बच्चों को खेल के मैदान में होना चाहिए था, जिन बच्चों को देश का भविष्य होना चाहिए था, वो मजदूरी कर रहे हैं, वो मजबूर हैं मजदूरी करने के लिए। तो आज हम तीसरा जो पार्ट है इसका, इस कविता का, वो हम पढ़ने और समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 47 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 47 है। हमारा विषय हिंदी है जिसमें हम बच्चे काम पर जा रहे हैं उसका तीसरा भाग पढ़ने और समझने वाले हैं। आज की दिनांक है 21 अक्टूबर 2020। पिछले कार्यपत्रक संख्या जो 44 थी, 44 थी, उसमें हमने जाना कि कवि राजेश जोशी जी सोचते हैं कि बच्चों के पास अब कुछ नहीं बचा, इसलिए वे सुबह सुबह काम पर जा रहे हैं। अब आगे पढ़ते हैं कि आगे क्या होता है। तो यहाँ पर जैसा कि आप पहले एक पिक्चर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि बच्चे हैं जो दो दुनिया को प्रदर्शित कर रहे हैं। एक तरफ कुछ बच्चे हैं जो स्कूल जा रहे हैं, दूसरी तरफ कुछ बच्चे हैं जो मजबूरी में मजदूरी कर रहे हैं। और यहाँ पर ये जो बच्चे हैं जो मजदूरी कर रहे हैं, इनका भविष्य भी अंधकार में है। तो चलिए हम कविता को पढ़ते हैं। तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में, कितना भयानक होता अगर ऐसा होता, भयानक है लेकिन इससे भी ज़्यादा यह कि सारी चीज़ें हसम मामूल है। तो यहाँ पर कि फिर बचा ही क्या दुनिया में, तो यहाँ पर कवि कहता है कि जब बच्चे काम पर जा रहे हैं तो उन बच्चों के लिए दुनिया में कुछ नहीं है। वो अपने सपनों को नहीं देख सकते, वो अपने सपनों को पूरा नहीं कर सकते, वो स्कूल नहीं जा सकते, वो खेल नहीं सकते, क्योंकि पेट का सवाल है, क्योंकि उन्हें पेट भरना है, क्योंकि वो गरीब हैं, क्योंकि वो असहाय हैं, इसलिए वो काम पर जा रहे हैं। और कवि कहता है कितना भयानक होता अगर ऐसा होता, कि कितना भयानक होता अगर ऐसा होता, भयानक है लेकिन इससे भी ज़्यादा यह है कि सारी चीज़ें हसम मामूल है। हसम मामूल मतलब मौजूद है। कवि कह रहा है कि अगर सच में ऐसा है की सारी चीज़ें हैं, स्कूल भी है, खिलौने भी है, पार्क भी है, मैदान भी है, लेकिन बच्चों का बचपन नहीं है। वो बच्चे खेल कूद नहीं सकते। तो यहाँ पे हसब मामूल मतलब भयानक क्या है? भयानक ये है कि ये सारी वस्तुएं, उनके खेलने कूदने की सारी चीज़ें उपलब्ध है, लेकिन फिर भी वो स्कूल में नहीं जा पा रहे, वो खेल कूद नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वो विवश है काम पर जाने के लिए, क्योंकि वो मजबूर है। तो इसलिए कवि काफ़ी ज़्यादा निराश है। कवि कहता है कि ये सारी चीज़ें अगर हैं तब ये और भी ज़्यादा भयानक है। अगर ये सारी चीज़ें ना होती दुनिया में तो हो सकता है कि हाँ बच्चे खेल नहीं पा रहे हैं, स्कूल नहीं जा पा रहे, लेकिन सबसे ज़्यादा भयानक ये कि ये सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूद है, उपलब्ध है, लेकिन फिर भी बच्चे काम पर जा रहे हैं क्योंकि वो विवश है, क्योंकि वो मजबूर है। पर दुनिया की हज़ारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि उनमें घर की चिंता है, क्योंकि उनके ऊपर जिम्मेवारियां हैं, क्योंकि उनके ऊपर घर का पालन पोलन, जो पालन पोषण करना है उसकी जिम्मेवारी है, इसलिए वो बच्चे काम पर जा रहे हैं। यानी इस समय जिन बच्चों को खेलना कूदना चाहिए, पढ़ना लिखना चाहिए, उस समय वो बच्चे हैं, उनके ऊपर बोझ है, उनके ऊपर जिम्मेवारियां हैं, इसीलिए वो काम पर जा रहे हैं। तो यहाँ पर एक बार फिर से कवि ने बड़े साधारण से शब्दों में चिंता प्रकट की है कि जो बाल श्रम है, आर्थिक असमानता है, गरीबी है, वो समाज में अभी भी व्याप्त है और ये दुनिया के लिए बड़ी एक भयानक और श्रम की बात है कि बच्चे हैं वो काम पर जा रहे हैं, उन बच्चों को जिनको स्कूल में होना चाहिए था। तो ये थी हमारी आसान सी कुछ पंक्तियाँ। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। आज की वर्कशीट में हमें कुल पाँच प्रश्न दिए गए। पहला जो प्रश्न दिया गया कि बच्चे काम पर जा रहे हैं, कवि को ज़्यादा भयानक कब लगता है? कवि को सबसे ज़्यादा भयानक तब लगता है जब बच्चों के खेलने कूदने की सारी चीज़ें उपलब्ध होने के बाद भी बच्चे काम पर जाने को विवश है। इसलिए ज़्यादा भयानक है कि सब कुछ है लेकिन फिर भी बच्चों को काम पर जाना पड़ रहा है। दूसरा जो प्रश्न दिया गया है, प्रस्तुत कविता में कवि ने बच्चों से बचपन छीन लिए जाने की पीड़ा व्यक्त की है, उनका इशारा किस ओर है? प्रस्तुत कविता में कवि का इशारा समाज में व्याप्त बाल श्रम, गरीबी और आर्थिक समान आर्थिक असमानता की ओर है। यहाँ पे असमानता होगा तो किस ओर इशारा कर रहे हैं कवि? कवि यहाँ पर समाज में व्याप्त बाल श्रम, गरीबी और आर्थिक असमानता की ओर इशारा कर रहे हैं। उसके बाद तीसरा जो प्रश्न दिया गया, अपने मित्र या भाई बहन के साथ बातचीत करके लिखिए कि सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित क्यों हैं, क्यों ये बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे, क्यों ये बच्चे खेलकूद नहीं पा रहे। बच्चे पढ़ना चाहते हैं और उनके माता पिता भी उनको पढ़ाना चाहते हैं। निम्न श्रेणी के बच्चों की आर्थिक स्थिति बेहद खराब है। अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए वे आय का जरिया मात्र बनकर रह गए हैं। गरीबी, मजबूरी और आर्थिक असमानता के कारण बच्चे सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से वंचित हैं।
उसके बाद चौथा जो प्रश्न दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये इस पाठ का, इस कविता का। बच्चों का काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान क्यों है? बच्चे देश के कल का भविष्य है, आज के बच्चे कल का भविष्य है। यदि समाज में बच्चों की प्रगति पर अंकुश लगा दिया जाए तो देश का भविष्य अंधकारपूर्ण होगा। हमारा देश एक प्रगतिशील देश है, बच्चे भी इस प्रगति का एक अभिन्न अंग हैं। सभी बच्चे एक समान हैं, उनको बचपन से वंचित करना समाज के लिए अमानवीय कर्म है, इसलिए यह हमारे समाज के लिए एक अभिशाप है, एक हादसे के समान माना गया इसको। उसके बाद पांचवा जो प्रश्न दिया गया, एक गतिविधि दी गई है जिसमें हमें बताना है कि यदि कोई व्यक्ति किसी बच्चे को काम पर रखता है तब उस व्यक्ति के खिलाफ क्या-क्या कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। अपने मित्रों या माता-पिता से चर्चा करके लिख सकते हैं। तो यहाँ पे यदि कोई व्यक्ति 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को काम पर रखता है, चाहे वो घर का काम हो चाहे वो दुकान का काम ही क्यों ना हो, या 14 से 18 वर्ष के बच्चे को खतरनाक व्यवसाय में काम देता है तो उसे 6 महीने से 2 वर्ष तक की सज़ा हो सकती है। साथ ही साथ बीस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का जुर्माना भी हो सकता है। तो ये थी आज की हमारी आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, घर पर होंगे और आपकी पढ़ाई बेहद अच्छे तरीके से चल रही होगी। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए। इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ, एक छोटा सा कमेंट भी कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.